बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना कि जो जीविका के तहत जो है जुड़ कर काम करना चाहते हैं। तो आप सभी को पता ही है कि जीविका के द्वारा जो है दीदी का रसोई और किचन चलता है, जिसके माध्यम से काफ़ी सारे लोग को जो है खाना बनाकर खिलाया जाता है। तो उसमें जो दीदी का रसोई का किचन है ना, उसमें देखेंगे तो भर्ती को लेकर अलग अलग ज़िलों के द्वारा जो नोटिफिकेशन है उसको जारी कर दिए गए हैं। बिहार का ऑलमोस्ट जो है सभी ज़िलों में भर्ती होने वाला है और ये भर्ती जो है पूरी तरह से आपका अस्थायी पदों पे होने वाला है, यानी कि सबींदा के आधार पे होने वाला है। पूरी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है कि भर्ती में कौन लोग शामिल हो सकते हैं, किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, कितना आपको मानदेय देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। सबसे पहले आपको जीविका का जो ऑफिशियल पोर्टल है B R L P S dot in, यहाँ पे आपको आ जाना है। यहाँ पे आपको एक कैरियर का जो है बटन देखने को मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के पदों पे भर्ती चल रही है, जैसे कि डीपीएन के पदों पे भर्ती चल रही है, इसके लिए हमने वीडियो नहीं बनाया हुआ है, आप इसको चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी जो स्टेनो कम पर्सनल असिस्टेंस का भर्ती आया था उसका वीडियो बनाया हुआ है, कंसल्टेंट लीगल का मैंने वीडियो बनाया हुआ है। इसके नीचे देखेंगे तो जो भी C L C L F होता है, यानी कि सी एल एफ जहाँ पे आपका रसोई किचन रसोई बनाया गया है, दीदी की रसोई का किचन बनाया गया है, वहाँ पे जो है भर्ती निकाली गई है, ठीक है। देखेंगे दीदी की रसोई फ्रॉम क्लस्टर लेवल जो भी फेडरेशन है सी एल एफ, वहाँ पे आपका भर्ती यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। इसका जो क्लोजिंग डेट है ना 30 सितंबर तक ही रखे गए हैं। हालांकि थोड़ा सा वीडियो हम लेट बना रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे ज़िले हैं जहां पे 30 सितंबर तक आप यहां पे आवेदन कर सकते हैं। कुछ ज़िलों का जो आवेदन करने का डेट है I think मेरे हिसाब से वो निकल भी चुका होगा, ठीक है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे बताया गया है कि ज़्यादा डिटेल्स के लिए कैंडिडेट को जो भी सी एल एफ होता है, सी एल एफ होता है, वहाँ पे उनको संपर्क करना होगा, क्योंकि इनका जो एडवर्टाइजमेंट है उसमें बहुत ही कम इन्फॉर्मेशन दी गई है। लेकिन हाँ, अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए डिटेल्स में तो जो भी सी एल एफ होता है दीदी की रसोई वाला, वहाँ पे आपको जाकर संपर्क करना होगा, ठीक है। और हर सी एल एफ पे जो है भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। भर्ती की हम बात करें तो इसमें देखेंगे तो अलग-अलग जो है यहाँ पे जो भी सी एल एफ है उसके द्वारा यहाँ पे भर्ती निकाली गई। देखेंगे यहाँ पे मुंगेर के लिए है, औरंगाबाद सदर के लिए है, लखीसराय सदर के लिए है, भागलपुर सदर के लिए है, ठीक है। तो इस तरह से देखेंगे तो अलग-अलग जिलों के द्वारा अलग-अलग जो सदर होता है उसके लिए यहाँ पे भर्ती निकाली गई है। तो आप यहाँ पे इसको चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि कई सारे ज़िले में देखेंगे तो 2 से 3 जो है सी एल एफ बनाए गए हैं, तो वहाँ पे भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। एक जानकारी हम देंगे जिसके माध्यम से आप समझ पाएंगे कि कौन से पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है, और उसके भी यहाँ पे आप जहाँ से भी आते हैं वहाँ का आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ पे मुंगेर का फॉर्म भरना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इनका जो नोटिफिकेशन है ना इस तरह से यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। बाकी आप दूसरे किसी ज़िले के अंतर्गत आते हैं तो फिर यहीं पे आपको आकर चेक करना होगा। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, जो भी ज़िले के लिए आप देखना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए औरंगाबाद सदर के लिए देखना चाहते हैं तो इसको भी आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो देखिए औरंगाबाद सदर के लिए भी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबका जो है अलग अलग नोटिफिकेशन है जिसको आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पे मुंगेर की हम बात करें तो देख सकते हैं कि कैंटीन जो मैनेजर होते हैं ना, कैंटीन प्रबंधक, कैंटीन मैनेजर के लिए ही भर्ती निकाली गई है। यानी कि जो भी आपका सीएलएफ में जो दीदी की रसोई बनाई गई है उसमें जो भी कैंटीन प्रबंधक होते हैं, कैंटीन मैनेजर होते हैं, उनके पदों पर भर्ती निकाली गई है। देखेंगे कौन से सीएलएफ पर निकाली गई है तो प्रकाश जीविका महिला विकास, ठीक है, स्वावलंबी सहकारी समिति शंकरपुर प्रखंड सदर जिला मुंगेर के लिए भर्ती निकाली गई है। यानी कि यहीं पे आपको काम करना होगा, ठीक है। बाकी हम पोस्ट की बात करें तो आपका जो है कैटरिंग प्रबंधन का पोस्ट है, यानी कि कैटरिंग मैनेजर का पोस्ट है, एक पदों पे भर्ती है। दीदी की रसोई मुंगेर में आपका भर्ती है। और न्यूनतम योग्यता की हम बात करें तो अगर आपने होटल प्रबंधन कैटरिंग तकनीकी में बैचलर ऑफ होटल मैनेजमेंट किया हुआ है या फिर bachelor in hotel management and catering technology, ठीक है, BSc in and hotel administration, या फिर आपने hotel management BBA hotel hospitality BBA, ठीक है, या फिर होटल मैनेजमेंट होटल मैनेजमेंट में डिप्लोमा उत्तीर्ण किया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें देखेंगे जो हाइफन दिया गया है ना, इसका मतलब ये है कि होटल प्रबंधन में अपने किया हुआ है तो भर सकते हैं, नहीं तो कैंटीन तकनीकी बैचलर ऑफ होटल मैनेजमेंट किए हुए हैं बीएचएम तो फॉर्म को भर सकते हैं। ये आपने नहीं किया हुआ है तो bachelor in hotel management and catering technology आपने B M C M C T किया हुआ है बी एस सी, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। या फिर आपने B S C in hospitality and hotel administration से किया हुआ है बी ए, तो फॉर्म को भर सकते हैं। तो इस तरह से अलग अलग जो है क्वालिफिकेशन यहाँ पे मेंशन किए गए हैं जो आपको फुलफिल करना होगा। विज्ञापन तिथि से 21 वर्ष से लेकर 45 वर्ष के बीच में आपका उम्र होनी चाहिए और 20 से लेकर जो है पचास रुपये तक जो है आपको मानदेय यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी बताया गया है कि यह जो है अस्थायी एवं अनु, अनुबंध के आधार पर आपका भर्ती होने वाली है। यह जीविका दीदी रसोई जहाँ स्थगत बिक्री 500 से सॉरी 50 से 500 होगी हेतु उम्मीदवारों के पास कैंटीन होटल एवं रेस्टोरेंट के प्रबंधन का कम से कम दो वर्ष का अनुभव भी होना अनिवार्य है, बात यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। इच्छुक उम्मीदवार अपना आवेदन विहित आवेदन पत्र में भरकर शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र एवं अनुभव प्रमाण पत्र आवास प्रमाण पत्र की छाया प्रति बंद लिफाफा में दिनांक सात सितंबर, देखिए इसका डेट निकल चुका है, मैंने बोला बताया ना कि बहुत सारे ऐसे भर्ती है जिसका डेट खत्म भी हो गया है। सात सितंबर दो हज़ार चौबीस संध्या पाँच पी एम तक अंकित पते पर हाथों हाथ डाक के माध्यम से जमा कर सकते हैं, ठीक है। ये जानकारी यहाँ पे बोला गया है। देखेंगे पता भी यहाँ पे दिया गया है कि कहाँ पे आपको एप्लीकेशन भेजना है और इनसे बात करना चाहते हैं तो यहाँ पे नंबर भी है, बात कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि इसका भर्ती का डेट निकल गया है तो सभी का निकल गया, ऐसा नहीं है। बहुत सारे अलग अलग जगहों की भर्ती जो है तीस तक चलने वाली है। देखेंगे तो यहाँ पे क्लोजिंग डेट जो है तीस सितंबर दो रखे गए हैं। तो अभी तीन दिन समय है, आप अपने चेक कर लीजिएगा जिले की भर्ती, अगर वहाँ पे डेट बचा होगा डेट आप यहाँ पे चेकआउट कर लीजिएगा। देखिए जो है दस सितंबर तक ही इसका आवेदन लिया गया है। तो इस तरह से अलग अलग जिलों के लिए जो आवेदन है वो लिया गया। हो सकता है कि आपके जिले का भी चल ही रहा हो तीस सितंबर के तक, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। इस तरह से मैंने पूरी जानकारी बताया। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अपने ज़िले की जो भर्ती है उसको चेक करने के बाद डेट जरूर देख लीजिएगा, डेट खत्म हो गया या फिर तीस तक है। अगर तीस तक होगा तो आप यहाँ पे हाथों हाथ ही जाकर आप अब वहाँ जानकारी ले लीजिएगा। जो भी इनका कैंटीन बनाया गया है यानी कि जो भी आपका सी एल एफ है वहाँ पे जाकर हाथों हाथ एप्लीकेशन फॉर्म को जमा कर दीजिएगा, आपका अप्लाई।